नमस्कार किसान भाईयों, मैं हूँ प्रकाश खत्री और ये है मेरी पापा राणो लाल देव किसान जी खत्री जिन किसान भाईयों ने स्वाती भी लगाये हैं, उनके अनुपव, उनकी जुबानी सुनिये और इसी प्रकार के नए नए वीडियो देखने के लिए हमारी स्वाती सीट चैनल को सब्सक्राइब लाइक और सेर जरूर करे और हाँ बेल आइकन दवाना ना भुले धन्यवाद राम राम किसान भाईयो आज हम स्वाती के आरेंडी फार्म पे आपका आर्दिक स्वागत करते हैं हमने यहां एक पसु चारे के लिए नवी वेराइटी चिकोरी गास बीज लगाया हुआ है जो आपको दिखाना चाहते हैं यह बिल्कुल हरी पत्ती हरा चारा तोड़ने के लिए बहुत ही काम की चीज हैं हमने इसको नौम बर 15 के आसपास विजाई किया था और अभी तक इसके 8 से 10 कटिंग ले चुके हैं इसका जो पत्ती है वो बिल्कुल मुलायम अरा पालक के जैसा होता है और पसु को खाने के लिए भी इसमें एकदम स्वादिष्ट है दूसरा ऐसी जो अपने यहां की लोकल काशनी जैसी काशनी कहते हैं वो होती है उसमें क्या होता है कि गर्मी में यह डंठल अंदर वाला लाल पड़ जाता है और अभी हम जहां बैठे हैं हमारे फाम पे यहां 41-42 डिग्री टेंपरेचर है लाश 15 दिन से फिर भी इसके अं अब इसकी कटिंग नहीं आएगी इसको निकाल देना पड़ेगा लेकिन वैसा का वैसा जैसा लगाया था आठ दस कटिंग करने के बाद भी वैसा ही मुलाया में और बिल्कुल हरा है और बहुत ही कम जगे में काटने के बाद भी अपना एक ओप क्या कहते हैं बारा बन जा निकालो नीचे जमीन से उखड़ा है जिसमें आप देख सकते हो के एक दो तीन चार पांच छे साथ यह पतिया तो कट चुकी है उसके बाद में नहीं आई हुए पतिया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननीस, बीस, बीस, इकीस के गरीब गरीब इसकी फुटान है और हमें तो यह चारा बहुत ही ज़्यादा पसंद आया हाला कि यह अभी आएगा और लेकिन बहुत ही बढ़िया वेराइटी है, हाँ, दूसरी बात इसको एक भीगे के अंदर सिर्फ 500 ग्राम बीज ही जरूत पड़ती है, क्योंकि इसकी फुटान बहुत है, यह जो आप देख सकते हो, पूरी क्यारी में हमने सिर्फ 60 ग्राम बीज लगाया हुआ है, और 60 ग्राम भी हमको यह लग रहा है कि थोड़ा अभी इस से कम बीज लगा होता तो इसकी पुटान और अच्छी होती है, धन्यवाद, इतने में हाथ भर गे पूरा, इतने में हाथ भर जाता है, इतनी चोड़ी और इतनी लंबी पत्ति है, उस हिसाब से क्या है, और पसो भेड, दोल, बरबर के दूद देती है, तो और आनद आ जाता है, तो इसको देंठल लाल हो जते है, उसकी पत्ति एक्दब कड़क हो जाती है, जो यह धारी है, नहीं है उतना, फिर अपन सोचते हैं, अपने उत्तर भारत में लगने वाली जो कासनी है ना अभी, वो कासनी में क्या होता, इतनी गर्मी के अंदर एक तो यह अंदर वाली यह डंडी लाल हो जाती है, पत्तों के साइड वाली धारिया भी सब लाल हो जाती है, पत्ता एक्दम मरला आजम भी हो जाता है उसको आजमा भी ठीक रहता है इसे